सिमांचल में मुसल्मान वोट तो नालंदा में कोईरी वोट पर डबल अटैक करने के मूड में बीजेपी आ चुकी है असा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सिमांचल में पद यात्रा 18 और 19 मार्च को अवैसी करने जा रहे हैं जी हाँ AIMIM के सुप्रीम असदुदीन अवैसी तो दूसरी तरफ विरासत बचाओ नमन यात्रा के मार्फत नालंदा में एक बड़ी जन सभा का आयोजन करने जा रहे हैं उपेंद्र को स्वाहा अब देखिए ये दोनों मिलकर सिमांचल जो की मुस्लिम बाहूली लाका है वहाँ पर अगर 2020 जान सभा चुनाओ को देखे तो करीब 5 लाख 23,000 वोट अवैसी के पार्टी को मिली थी जो की बड़ा वोट है और इसके अलावा अगर नालंदा की बात करें तो वो कोईरी बा महागटबंधन के लिए मठिया पलीद जरूर हो सकती है दोनों का आक्रें इस वीडियो में हम करेंगे पहले हम अवैसी की बात कर लेते हैं यानि असादुदीन अवैसी दरसल बिहार में अवैसी ने लगतार मेहनत करके अपनी राजनेतिकी स्थिति को तो मजबूत किया है अगर हम पिछले तीन उप चुनाओं में बात करें तो अपनी उपस्थिती भर से उन्होंने महागटबंधन की परिशानी बढ़ा दी है नतीजा ये हुआ कि तीन में से दो विधान सवा सीटे बीजेपी के पास चली गई और 2020 के विधान सवा सीटे बीजेपी के पास चली थे उनकी पार्टी को कुल 5,23,239 वोट मिरे थे इसलिए लोग सवा चुनाओं में अब ऐसी के उमिद्वारों ने अगर अल्फ संख्यक वोट को एक हिस्से को अपने का पाले में कर लिया तो कहीं न कहीं इसका बेहत बड़ा फायदा आप कह सकते हैं सिमांचल के छेतर में जहां पर 3-4 लोग सवा सीटे हैं वो बीजेपी को जरूर मिल सकता है जी हां और अगर उपेंद्र कुस्वाहा के हम बात करें जो नालंदा में उनका रहा है एक बड़ा योजन होने जा रहा है तो महागडबंधन की राजनितिक उमीद पर पानी फेरने के लिए राष्ट् नितीश कुमार को उनकी ही जमीन पर पटकनी देने के लिए तयारी कर रहे हैं इस लिहाजा विरासत बचाओ यात्रा के दूसरे चरण में 15 मार्च को उपेंद्र कुस्वाहा नालंदा की भूमी पर नितीश कुमार के विरुद्ध राजनिति का ऐलान करने जा रहे हैं तो अब हम बताते ते हैं आपको कि आखिरकार उपेंद्र कुस्वाहा फैक्टर जो है वो कितना भारी नालंदा में देखिए उपेंद्र कुस्वाहा के नालंदा दोरा कितना प्रभावी पढ़ेगा वो तो अगले लोकसभा या फिर विदान सभा चुनाओं में त्थे हो जा है नालंदा विधान सवाँ छेटर में तो कोईरी वोट निरनायक हो जाता है कोईरी समाज के वोट जिसकी तरफ जाएगा जीत उसी की होगी नालंदा में कोईरी समाज उसके बाद कुर्मी या तो भुमियार की चौथे नमबर पर है, साथ साथ राजगीर विधान सभा की बात किजिए, तो वहाँ पर कोईरी समा तिसर नमबर पर है, जीत का फैक्टर को यहाँ और मजबूती परदान होता है अक्सर कोईरी और कुर्मि मिल कर ही जीत का दिसा और दिसा प्रतिशत है यहां भी यह कारण है कि वह वहां पर चुनावी बन जाते हैं तो कहीं न कहीं यह दो जो छेत्र हैं बिहार के एक नालंदा और दूसरा सिमानचल यहां पर बीजेपी परदे के पिछे से अब अटाइक करने के मोटो में हैं सिधे दरीके से आप समझ लेजिए कि 18 और 19 मार्च को जो पद यात्रा होगा असदुदी न वैसी का सिमानचल के छेतर में वो कितना परभाव करेगा कितना परभावित करेगा लोग सभा को इसका अंकलन आप 2020 के विदान सभा चुनाव से निका लिए इसका अंकलन आप पिछ जो लोग सभा है चाहे नवादा हो वहाँ पर भी दिख सकता है तो बीजेपी कहीं न कहीं जमीन पर 2024 के लोग सभा चुनाव की तयारी में पूरी तरीके से जुटी हुई है हाला कि चुनाव फिलहाल एक साल के बाद होगा अगले साल इस समय तक महौल बनते रहेगा लेकिन तयारिया अभी से शुरू हो चुकी है फिलहाल इस रिपूर्ट में इतना ही आप बने रहेए दे विहार टॉप के साथ बहुत बहुत शुक्रिया